डॉक्टर साहब, ये तो पूरी दुनिया में सबको पता है कि जिस तरीके से हिंदुस्तान ने बहुत सफलतापूर्वक कोरोना पर नियंत्रण किया है और अब माना जा रहा है कि कम्युनिटी स्प्रेड एक लेवल तक पहुँच चुका है, क्योंकि संख्या तीन दिन पहले ही एक लाख के पार पहुँच चुकी थी। अब चूँकि जिस तरीके से lockdown को लिफ्ट किया जा रहा है, यानी हटाया जा रहा है, दिल्ली में उसका नज़ारा साफ साफ सड़कों पर, बाज़ारों में, अन्य जगहों पर देखने को भी मिल रहा है। जब हवाई यात्रा शुरू होगी तो आपको नहीं लगता कि तमाम प्रिकॉशंस के बाद भी संक्रमण बढ़ने की जो संभावना है वो ज़्यादा होगी? जिस तरीके से 200 श्रमिक ट्रेनें रोज़ चलाई जाएंगी, नॉन एसी ट्रेनें, उनमें भी तमाम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के बाद भी एक क्लोज इन्वायरमेंट में जब लोग बैठेंगे तो कहीं ना कहीं वहाँ भी संभावना बहुत बढ़ेगी। संपूर्ण lockdown में ये सारी चीज़ों को एडमिनिस्ट्रेशन ने निगेट कर दिया था। अब ऐसी स्थिति में जो डॉक्टर कम्युनिटी कह रही है कि जो पीक है वो आने वाला है जून और जुलाई में, तो एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई की स्थिति है। ऐसे में अगर संक्रमण बढ़ता है, इन तमाम जो lockdown के दौरान फैसिलिटीज़ बंद थी इनको लिफ्ट करने से, तो हमारे पास क्या विकल्प रह जाएंगे? क्योंकि हमारा मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर तो उतना डेवलप्ड नहीं है और उतना प्रचुर मात्रा में सबके लिए अवेलेबल नहीं है। मुंबई में तो बेड मिलने भी अब मुश्किल हो गए हैं, इस तरह की स्थिति वहाँ अभी इसी स्टेज पर बन गई है। तो क्या रास्ता अपनाया जा सकता है, क्या बीच का रास्ता हो सकता है? एक डॉक्टर होने के नाते ज़रा आप इस पर रोशनी डालें।
उपेंद्र जी, इसमें तो एक खुशी की बात है कि देश फिर से खुल रहा है, लोग अपने काम पे जा रहे हैं, लेकिन साथ में डर भी बना हुआ है। डर इसलिए बना हुआ है क्योंकि संक्रमण फैल सकता है, लेकिन जैसे हमने देखा है, आप बता रहे हैं और हम देख रहे हैं कि इस देश ने जो जंग लड़ा है इस संक्रमण के खिलाफ, वो अच्छा जंग है। और जहां तक हम मानते हैं, एसिम्टोमेटिक और माइल्डली सिम्टोमेटिक केस ज्यादा हैं, इसलिए हमको हॉस्पिटल की फैसिलिटी कम इस्तेमाल करनी पड़ी है। अगर आप देखो दिल्ली में भी अभी वेकेंट बेड पड़े हुए हैं और हमने ये जो दो तीन महीने इस्तेमाल किए हैं, दो तीन महीने से हमने बहुत अच्छी तरह से बेड कैपेसिटी और कैपेबिलिटी बिल्ड की है। और हमने ये भी देखा है कि इंडिया में आईसीयू जाने के लिए मरीज और वेंटिलेटर की जरूरत जिनको मरीजों को है वो बहुत कम संख्या में है। लेकिन इस दौरान जो सबसे जरूरी चीज मैं लोगों को बताना चाहूंगा जो बाहर निकलने जा रहे हैं कि यह पर्यटन का समय नहीं है। ये जरूरी काम आपने जाना है, आपने काम पे जाना है, कुछ काम रुके हुए हैं आपने, आपकी माँ बीमार है, आप महीनों तक नहीं देख पाए, कुछ जरूरी काम है उसके लिए जाइए। आप बॉम्बे में बैठे हैं, आप बोले इंडिया गेट में जाके मैं आइसक्रीम खा के आऊंगा, ये वो समय नहीं है।
जरूरी बात यह है, हमको जो अभी तक जानकारी हम देना चाहेंगे, क्योंकि ये समय आ गया है वायरस के कॉन्टैक्ट टाइम का। आपको याद होगा जब वो मरकज के केस हुए थे, मैं आपके साथ स्टूडियो में बैठा था और हमने ये देखा है सुपर स्प्रेडर तब होते हैं जैसे कोरिया के चर्च में, जैसे नांदेड़ के गुरुद्वारा में, जैसे मरकज में, क्योंकि वायरस को कॉन्टैक्ट टाइम मिलता है, उसको स्प्रेड करने का मौका मिलता है एनक्लोज एनवायरनमेंट में।
बिल्कुल।
और ये स्थिति अब दोबारा पैदा होने वाली है क्योंकि हमने lockdown खोल दिया है। कॉन्टैक्ट टाइम में तीन चीजें हैं। एक तो अगर आप शांत रहें, अगर आप, मैं आपके सामने बैठा हूं, मैं कोरोना वायरस मरीज हूं, अगर मैं मुंह ना खोलूं तो ड्रॉपलेट इंफेक्शन मेरी बहुत कम है। जैसे ही मैं बोलना शुरू करता हूं सलाइवा निकलता है, ड्रॉपलेट ज्यादा आते हैं, कॉन्टैक्ट टाइम घटता जाता है। अगर मैं छींकता या खांसता हूं तो वो कॉन्टैक्ट टाइम सेकंड्स में बदल जाता है कि आपको कुछ ना कुछ पांच या दस मिनट में वायरस पहुंच सकता है आपकी तरफ। आप एयरपोर्ट में हैं, लाउंज में हैं, प्लेटफॉर्म में हैं, जहां तक हो सके शांत रहिए। अगर आपको खांसी करनी है तो दूसरे लोगों से दूर जाके खांस करिए। एक और दिलचस्प बात जो मैं आपको बताना चाहता था, ये एयरपोर्ट में है और एयरपोर्ट में जो नया इन्होंने रिसर्च की है, जो लोग भी जान के खुश होंगे इस बात को, दो नई चीजें निकल रही हैं। एक तो एक स्निफर डॉग का एक कैंपेन शुरू कर रहे हैं कि स्निफर डॉग स्निफ कर सकेगा, जैसे वो एक्सप्लोसिव्स को या मलेरिया के पेशेंट को जांच कर सकते हैं, उनको ट्रेन किया जा रहा है कि वो कोरोना वायरस के पेशेंट को जांच करके, स्निफ करके, स्मेल करके बता सके। एयरबस ने दावा किया है कि हम ऐसे कैमरा निकाल रहे हैं जो स्क्रीनिंग प्रोसेस में 10 सेकंड में हमको बता सकेंगे कि ये कोरोना वायरस का मरीज है कि नहीं। ये जांच चल रही है, ये कह रहे हैं कुछ महीनों में ये भी इंट्रोड्यूस हो जाएगा। तो जो भी है, हमने काम पे जाना है, लेकिन एहतियात बरत के जाना है।